जैश्री डाम दोस्तों, 500 वर्सों का इंतजार अब खत्म हो चुका है, राम लल्ला अपने महल में विराजमान हो चुके हैं तो आज के इस वीडियो में हम राम लल्ला और उनके महल से रिलेटेड उस एतिहास को जानने वाले हैं प्रतेक सनातनी के लिए जानना बेहद आवश्यक है, वो अगर्व की बात है, यहां से प्रश्न भी बन सकते हैं आपकी आगामी परिछाओं में तो क्रप्या वीडियो को पूरा एंड तक ध्यान पूरवक सुनना है, नीचे कमेंट सेक्षन भर जाना चाहिए जैसरी राम के नाम से और वीडियो को प्रतेक सनातनी तक पहुचाना आप लोगों का काम है, तो चलिए शुरू करते हैं, तो आईए आपको इतिहास में ले चलते हैं 1526 सुरू हुआ था ये सिलसिला, जब मुगल साशक बाबर भारत आया, और उसके दो साल बाद, उसके सूवेदार मीर बाकी ने अयुध्या में एक मस्जित बनवाई, जो श्री राम जन्म भूमी पर बनी थी, बाबर के सम्मान में मीर बाकी ने उस मस्जित का नाम बाबरी मस्जित रखा, मुगलों और नवाबों के शाशन के दोरान 1528 से लेकर 1853 बन तर इस मामले में हिंदु कुछ नहीं बोल पाए, 19 वी शदी में मुगलों और नवाबों का शाशन कमजोर पढ़ने लगा था, अंगरी जी हुकूमत प्रभावी हो चुकी थी, तो इस दोर में ह मस्जित बनाने के 330 साल बाद हुई थी, पहली एफाईर, पहली बार परिसन में हवन पूजन करने पर एक एफाईर हुई, दिसम्बर 1858 को अवद के थानेदार शीतल दुबे ने अपनी रिपोर्ट में यह बताया कि परिसर में चबूतरा बना है, यह पहला कानूनी दस्ता जिसमें पहली बार श्री राम के होने के प्रमाण मिले है, इसके बाद एक बड़ी दीवार खड़ी कर दी गई, श्री राम जन्म भूमी को दो हिस्सों में बांट दिया गया, आंतरिकवा बाहरी हिस्सों में हिंदुवा मुस्लिम को अपूजा अर्चनावा नवाज सन 1885 जब अदालक तक पहुची श्री राम जी के पक्के घर बनने की बात, 1858 के इस बटवारे के बाद अब ये लड़ाई अदालत तक पहुच चुकी थी, आस ने बाबरी धाचे के बाहरी आंगन में इस्थित राम चबूतरे पर बने अइस्थाई मंदिर को पक्का मंदि बनाने की बात कई, तब उस टाइम के मौजूदा जज ने ये फैसला सुनाया कि उस जगापर हिंदूओं को भी पूजा अर्चना करने का पूरा अधिकार है, लेकिन जिला अधिकारी के फैसले के खिलाफ उस जगापर पक्का मंद्र बनाने की अनुमती हम नहीं दे सकते, ये बात कही थी वहां के उस टाइम के मौजूदा जज ने, फिर 1949 में जहां एक और भारत अंग्रेजों से आजाती की मुहिम लड़ रहा था, उस समय पर स्री राम जनम भूमी का विवाद भी शांत नहीं हुआ था, तो दूसरी और स्री राम जनम भूमी की लड़ाई भी जारी थी, देश आजाद होने के दो साल बाद, 1949 को 25 दिसंबर को धाचे के भीतर, गुम्मद के नीचे मूर्तियों का प्रकणक्टी करण हुआ, 1950 की आजादी के बाद, हिंदूों का पहला मुकदमा, हिंदू महासवाह की सदस्या, गोपाल सिंग विशारत, 16 जनवरी 1950 को फ पूजा अर्चना में बाधा ना डालने की मांग की गई, के बाद, 1959 में निर्मोही अखाडे ने मांगी पूजा अर्चना की अनुवती, जहां इस कडी में एक और मुकदमा, 18 दिसंबर, 1961 को दर्ज किया गया, और उत्तर प्रदेश के किंद्रिय बोड ने या बाद जायर क यह जगा मुसल्मानों की है, हिंदूओं से लेकर यह जगा मुसल्मानों को सौप दी जाये, और जो मूर्तियां परगट हुई है, उनको भी वहाँ से हटा दिया जाये, यह तमाम मामले न्यायाले में चलते रहे, उसके बाद, 1982 हिंदू धर्म इस्तनों की मुक्ती का अभ् दो साल बाद, 18 अपरेल 1984 को दिल्ली में संत महत्माओं और हिंदू नेताओं ने स्री राम जन्म भूमी की मुक्ती और ताला खुलवाने के लिए आंदूलन का फैसला लिया, इसके बाद, 1986 में परिसर का ताला खुला, एक फैसला, एक फरवरी 1986 को आया, जब फैजाबाद क नयाधीश केयम पांडे ने अधिवक्ता उमेश पांडे की अरजी पर इस इस्थल का ताला खुलने का आदेश दे दिया, फैसले के खिलाफ इलहाबाद उच्छ नयायाले में दायर अपील को खारिच कर दिया गया, फिर 1989 में श्री राम जन्म भूमी पर मंदिर का शिला न शिलान्यास की घोशना की गई, काफी विवाद और लडाई जगडे के बाद उस समय के मौझूदा प्रधानमंतरी राजीव गांदी जी ने शिलान्यास की अनुवती दे दी, और बिहार निवाशी कामेशवर चौपाल जी से शिलान्यास कराया गया, फिर 1990 में आडवानी शुरू की रथ यात्रा और आंदोलन को दी नई धार, 1990 के दसक में आंदोलन तेज हो रहा, इस बीच सितंबर 1990 को लाल कृष्ण अडवानी जी रथ यात्रा लेकर निकले, इस यात्रा ने शिरी राम जनम भूमी निर्माण को और यब धार, इस यात्रा ने शिरी राम जनम की सरकार गिर गई और कॉंग्रेस के समर्थन से चंदर शेकर जी प्रदानमंतरी बने, ये सरकार भी ज्यादा नहीं चली, फिर नए सरे से चुनाव हुए, और एक बार फिर से केंद्र में कॉंग्रेस सत्ता में आ गई, इन सब के बीच आई वो एत्यासिक तारीक जिसके ब प्रदेस सहित हजारों लोगों पर मुकदमा दर्ज कर दिया गया इसी के साथ ही राम काज की कानुनी लडाई में मुकदमों का और इजाफा होने लगा इसके बाद सन 1993 में दर्शन पूजन की अनुमती मिल गई पाबरी धाचे को दहाए जाने के दो दिन बाद 8 दिसंबर 1992 को अयुध्या में कर्फ्यू लगा दिया गया कील हरिशंकर जैन ने उच्च नियाया लेकी लखनो खंड पीट में कुहार लगाई कि श्री राम भूखे हैं और राम भूख की अनुमती दी जाए करीब 25 दिन बाद 1 जनवरी 1993 को नियाया दीश हरिनाथ ने तर्शन पूजन की अनुमती दे दी साथ जनवरी 1993 को केंजी सरकार ने धांचे वाले स्थान कल्यान सिंग सरकार द्वारा नियास हो दी गई भूमी इस साइथ यहां पर कुल सरसट एकर भूमी का अधिकरहन कर लिया उसके बाद सन 2002 में हाई कोट में शुरू ही मालिकाना हक पर शुनवाई अपरेल 2002 में उच्छ नियायाले की लखनोखंड पीट ने विवादित इस्थल का मालिकाना हक तै करने के लिए शुनवाई शुरू कर दी उच्छ नियायाले ने 5 मार्च 2003 को भारतिय पुरातत्त को सरवेच्छन के लिए इस्थल पर खुदाई का निर्देश दिया सरवेच्छ ने नियायाले को रिपोर्ट सौपी इसमें सम्मंदित इस्थल पर जमीन के नीचे एक विशाल हिंदू मंदिर होने की बात कही गई के बाद क्या था 2010 इलाबाद उच्छ नियायाले ने दिया एतिहासिक फैसला 21 मार्श 2017 को सरवेच्छ नियायले ने मध्यस्थता से मामले को सुलजाने की पेशकर्ष की और यह भी कहा कि अगर दौनों पच्छ इसके लिए राजी हों तो वह भी तैयार है 2017 सरवेच्छ नियायले द्वारा मध्यस्थता की पेशकर्ष अयोध्या में श्री राम जन्म भूमी की लड़ाई अब देश की सरवेच्छ नियायले तक पहुँच चुकी थी इसके बाद क्या था 2019 सुप्रीम कोट का फैसला और श्री राम मंदे निर्माड का रास्ता साफ हो गया लेकिन इससे पहले 40 दिन तक लगातार सुप्रीम कोट में सुनवाई हुई 9 नवंबर 2019 को 134 सालों से चली आ रही लड़ाई में अब वक्त था अंतिम फैसले का 9 नवंबर 2019 को सरवेच्छ नियायले ने समंदित इस्थल को श्री राम जन्म भूमी माना और 2.77 एकड़ भूमी श्री राम लला के स्वामित्व की मानी वही निर्मोही अखाला और सुत्री वक्त वोड के दावों को खारिज कर दिया इसके साथ ही कोट ने यह निर्देश दिया कि केंदर सरकार मंदिन निर्माड के लिए तीन महीने के अंदर ट्रस्ट बनाए और ट्रस्ट निर्मोही अखाडे के एक प्रतनिदी को सामिल करें इसके अलाबा यहवी कहा के मुस्लिम समाज को मस्जिद बनाने के लिए पांच एकड़ भूमी उपलब्द करवाई इसके बाद क्या था? 2020 आया और श्री राम लला के मंदर के निर्माड की आधार सिला का निर्माड शुरू हो गया इसी के साथ दशकों से चली आ रही लंबी कानूनी लड़ाई समाप्त हो गई अब बारी थी श्री राम लला के मंदर के निर्माड की पांच फरवरी 2020 को प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी जी ने आयोध्या में श्री राम मंदर के निर्माण के लिए राम जन्म भूमी तीर्त छेत्रे ट्रस्ट की घोशना की ठीक 6 महीने बाद 5 अगस्त 2020 को श्री राम मंदर की आधार शिरा रखी गई इसमें प्रियम मोदी भी शामिल हुए 134 साल चली कानूनी लडाई के बाद अब आयोध्या में भव्यराम मंदर का निर्माण होने लगा था जो के श्री राम जनम भूमी पर मंदर के पहले चरण का काम था इसके बाद की कहानी दोस्तो हम सभी जानते हैं 2024 बहुती लखी साल हमारे लिए साबित हुआ श्री राम मंदर बनकर तयार हुआ जब मंदिर में भगवान श्री राम की प्रान प्रतिष्था हुई वो नजारा वो अलोके द्रश्च देखने लायक था हम सभी लोगों ने टेली विजन और इंटरनेट के मात्यम से उस आनंद का उस एतियासिक पल का लुप्त उटाया हम सभी कितने भाकिसाली हैं राम लल्ला हम सभी के आँखों के सामने आए और हम ने दरशन कर पाए ये कहानी इतनी रोचक थी कि मुझे पता ही नहीं चला कि वीडियो कि इतना लंबा हो गया आप सभी लोग अंतक बने रहे इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत दन्यवाद अगर दिल से श्री राम के प्रत्य आपके अंदर भावनाए हो तो इस वीडियो को प्रत्यक सनातनी तक पहुचाओ उन्हें बताओ कितनी मशक्कतों के बाद आज हम ये भव नजारा देख पा रहे हैं जो योध्या जी में बन करके तयार हुआ है इसी के साथ मैं ये श्वरदन तैन्गोरिया अपनी वानी को विराम देता हूँ और सभी लोगों को जै श्री राम